महाराश्ट की सियासत की महाराश्ट में चुनावी घमासान जारी एक तरफ नमांकन का दौर है तो वहीं सीट शेरिंग पर अभी भी मंधन जारी है महाराश्ट्र वेकास घारी में 15 सीटों पर पेश फसा हुआ है तो महा यूती में भी 10 सीटों पर बात नहीं बन रही है बैठकों का दौर जारी है तो दोनों ही गटबंधन दावा कर रहे हैं कि सीट पर जल्द फैसला ले रिया जाएगा देखिए और फिलहाल महायूती की सरकार में डिप्टी सीएम है नागपुर दक्षिन पश्टम सीट पर कॉंगर्स की और से प्रफुल गुड़दे फटन बीस को चुनोती देंगे हाले कि प्रफुल गुड़दे को फटन बीस 2014 के विदान सभा चुनाव में हरा चुके है यह सही है कि मेरी छटवी मेरा छटवा चुनाव है लेकिन जैसे पिछले पाच चुनाव में मेरे साथ जनता का भी आशिरवाद था माता जी का भी आशिरवाद था ऐसे ही इस समय भी आशिरवाद रहेगा और बहुत अच्छे वोटों से में चुन कराऊगा मुंबई की वरली सीट पर चुनावी बिलासपुर में अंतराजी ठग गिरों का सरगराग रफ्तार मार्केट निवेश का विग्यापन देकर बैली सलाग की ठगी सारंगर में जला सिक्षा अधिकारी कारेले में एसी भी का छापा एक कर्मचारी रिश्च्वत लेते पकड़ाया बिलासपुर में बिना अनुमती बेची गई शाष्की पठे की जमीन कलेक्टर ने ततकाल प्रभाव से नरस्त किया पठ्टा कवरधा में कलेक्टर ने सुनी आधिवासियों की समस्या आधिकारियों को दिये समाधान के निर्देश हालकि खोड़ नवाब मलक अभी तक बे टिकट है नवाब मलक को लेकर काफी समय से राजनीतिक गलियारों में चर्चा चल रही थी कि उन्हें पार्टी टिकेट देगी या नहीं नवाम मलिक और दिवेंदर फड़नवीज के बीच काफी समय से सियासी रस्सा कश्ची चल रही है जिसकी वजह से माना जा रहा था कि नवाम मलिक को इस बार बीचपी के दबाव में अजीद पवार टिकेट नहीं देंगे बहुत लोगों ने बहुत सारी राजनीतिक बात की राजनीतिक मुद्दा उठाया मैंने मेरा बाप खोया है और मेरे बाप खोने के समय में भी बहुत लोगों ने राजनीती माहौल बनाया उसका राजनीती गलत तरीके से उपयोग किया गलत गलत वादे किये गलत गलत पर्दों में रखा मैंने बहुत साल कॉंग्रेस में बिताया है जब से होच समाला है कॉंग्रेस में ही था दुख तो है कॉंग्रेस ने हमेशा वैल्यू नहीं किया मैं ठीक है इस बार शिवसेना जब वो जान जाएंगे कि शिवसेनों बट्टा सही नहीं है तो मुझे लगता है कॉंग्रेस कारिकरता और भी खुश रहेंगे हमने राश्टरवादी ने मुझे पर भरोसा किया मैं बहुत बहुत शुक्रियादा करना चाहूँगा और जिसने हमें इस कठिन समय पर सम्मान दिया उसके साथ हम हमेशा रहेंगे महराश्ट चुनाव में सीटों पर भी दंगल जारी है महाविकास अगहाडी में 15 सीटों पर अभी भी पेचवसा हुआ है शिफसेना 100 सीटों की मांग कर रही है अगहाडी में शामिल कॉंग्रिस 48, NCP शरत 45 और शिफसेना उधव 65 प्रत्याश्यों की लिस्ट जारी कर चुके है उम्मीदवार तै करने के लिए कॉंग्रिस की केंडरी चुनाव समीती की बैठक हुई जिसमें कॉंग्रिस अध्यक्ष मलेकार अर्जुन खडगे राहूल गांधी के साथ महाराश्य कॉंग्रिस के बड़े नेता शामिल हुए लगबक सबी सिटों पर हमारा चर्चा पूरी हो चुकी है हमने कहा हमने कुछ हुमे दोरां का च्वेन क्या है उसकी घुषना की है आज शायद हम जो हमारे अलाइंस है छोटी छोटी पार्टी है उनके साथ भी आद हमारी चर्चा पूरी हो जाएगी फिर जो सिटे बचेगी वो अपस हमारे तिन पार्टी में उसमें चर्चा होकर सोमवार तक पूरा निर्णय पूरी यादी पूरी लिस्ट आ जाएगी क्योंकि बाकि दो दिन बच्चे हैं मंगलवार तक उससे पहले हमको नॉमनिशन फाइल करना पड़ेगा महायूती के घटक दलों के बीच में भी कुछ सीटों पर फाइनल फैसला नहीं हुआ है लेकिन कहा जा रहा है कि ग्यारा सीटों पर फैसला बाकी है हालकि फड़नवीज का कहना है कि सीटों का पेच सुलझा लिया गया है ब्यूरो रिपोर्ट यूज एटीन उपचुनाफ के शोर में एक शोर कार्तिके सिंग चोहान का भी है जी हाँ बुद्नी में चुनाफ प्रचार के धोरान कार्तिके ने एक बयान दिया था जिस पर दिगविजय सिंग ने सला थी तो सियासी कलेश शुरू हो गई बीजेपी ने दिखविजे सिंग पर निशाना सात्य विका की पहले दिखविजे सिंग अपने बेटे और भतीजे को सलाव दे उधर कॉंग्रेस ने पलेटवार करते हुँए कहा कि बीजेपी में हताशा और निराशा साफ दिखाई दे रहे हैं बयान पर सलाह शुरू हुई कलह अगर गल्पी से भी कॉंग्रेस का विधायक वैसे होने वाला नहीं है लेकिन गल्पी से भी आ जाता है यहाँ पर तो एक ईट किसी के गाउं में नहीं लगने वाली यह समझ लेना आप सब कार्थिकिये को नसीहत गर्माई सियासर बीजेपी कावार कॉंग्रेस का पलटवार अरे दिविजेश सिंग पहले अपने घर में आप इस प्रकार्णी चीजों कुटरियों घमंड और हैंकार बताता है कि भारती जंदा पार्टी कितने निम्रिस्तर पर आ चुकी है एमपी में उप्चुनाव का दंगल जारी है कॉंग्रेस और बीजेपी के दिग्गत चुनावी प्रचार में जुटे हैं इस बीज चिवराज सिंग के बेटे कार्थिके सिंग के एक बयान पर सियासत चुरू हो गई है सबसे पहले आपको कार्थिके का वो बयान सुनाते हैं जिस पर बयान बाजी का दौर चल पड़ा है अगर उन्मी साथ भीसा हुआ किस मूँ से जाएं कि हम अमारे निताओं के पास खांग करा जें कि लिए कौम सी सड़क लेके जाओगे अगर गल्पी से भी कौंगरेस का विधायक वैसे होने वाला नहीं है लेकिन कल्पी से भी आ जाता है इसी बयान को लेकार कौंगरेस के वरिश्ठ शुनिता दिख्विजए सिंग ने कार्थिके की एक को सलाह दी है दिग्विजय सिंग ने सोचल मीडिया पर पोस्ट करते हुए लिखा कार्ती के अभी से इस प्रकार का भाशन ना दो अपने पिता शिवराज सिंग चोहन से सीखो लोगतंत्र में सरकार और विपक्ष दोनों मिलकर भारत निर्मान में सहयोग करते हैं दस साल तक मैं मुख्यमंत्री रहा लेकिन मैंने इस प्रकार की भाशा का कभी उप्योग नहीं किया आपके पिता गवा है पंचायत राज कानून में निर्मान काम करने के जिम्मेदार सरपंच की होती है ना के विधायक की और आप तो अभी न सरपंच है और न विधायक आप मेरे पुत्र नहीं पौत्र समान है ये मेरी राय है आप माने ना माने आप जाने और सचमुच में मेरे लिए तो ये बड़ा प्रसंता का विशे है कि आदरनी चाचा साहब मुझे और मेरे बयानों को इतनी नजदीकी से देखते हैं इसके लिए उनका आभार और दूसी तरफ जहां उनके बयान का सवाल है जहां कॉंग्रेस के बयानों का सवाल है उनके निताओं के बयानों का सवाल है वो सब ड़ने डराने की बाते करते हैं दिगविजाय सिंग के सलापार अब सियासी कलह शुरू हो गई है बीजेपी ने निशाना साधेते हुए कहा दिगविजाय सिंग पहले अपने बेटे और भतीजे को सिक्षा दे हमने देखा कि किस प्रकार से लिकारियों के साथ सिग्रेट के चल्ले आते हुए बेहादी असोबनी आचरण करते हुए उनके भतीजे हैं वो केमरे पर रिकॉर्ड हुए थे वहाद भारती जल्ता पार्टी के नेताओं पारिकर्ताओं को सबस्दा आचरण की सीख दे रहे कार्ती के चोहान ने जिस तरीके से जनता को धमकी दिये हैं कहा कि अगर बुधनी हारे तो एक इट नहीं लगेगी यह घमंड और हैंकार बताता है कि भारती जनता पार्टी कितने निम्निस्तर पर आ चुकी है विलहाल उक्चनाओं के बीच कॉंग्रस और बीजेपी के बीच कार्ती के बयान पर तक्रार जारी है ब्यूरो रिपोर्ट निउस एटी